तेरह फरवरी के दिन सरोजनी नायडू की जयंती मनाई जाती है। इस दिन को देश में राष्ट्रीय महिला दिवस के तौर पर मनाया जाता है। ध्यान रहे 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के तौर पर मनाया जाता है, जो अलग है। सरोजनी नायडू का जन्म 13 फरवरी अठारह को हैदराबाद में हुआ था। Sarojini Naidu Nightingale of India के तौर पर प्रसिद्ध हैं। स्वतंत्रता सेनानी के इतर भारतीय साहित्य में उनकी भूमिका कवयित्री के तौर पर भी अहम रही है। गोल्डन थ्रेशोल्ड उनकी कविताओं का संग्रह है। बाजार्स ऑफ हैदराबाद उनकी प्रसिद्ध कविताओं में से एक है। वे आईएनसी यानी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता करने वाली दूसरी महिला और पहली भारतीय महिला थीं। आईएनसी की अध्यक्षता करने वाली पहली महिला एनी बेसेंट थीं। सरोजनी नायडू ने 1925 में हुए आईएनसी के 40वें अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। सरोजनी नायडू संविधान सभा में शामिल 15 महिलाओं में से एक थीं। नमक सत्याग्रह और भारत छोड़ो आंदोलन में भी उनकी बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका रही। ये उत्तर प्रदेश की पहली महिला राज्यपाल भी रहीं। मुस्लिम लीग और कांग्रेस के बीच हुए लखनऊ समझौते में मोहम्मद अली जिन्ना की भूमिका के चलते उन्हें सरोजनी नायडू ने हिंदू मुस्लिम एकता के राजदूत की उपाधि दी थी। उत्तर पूर्वी राज्य त्रिपुरा ग्रेटर त्रिपुरा लैंड की मांग को लेकर खबरों में है। त्रिपुरा की नई बनी राजनीतिक पार्टी तिपरा यानी Tipra indigenous progressive regional alliance Motha का गठन ग्रेटर त्रिपुरा लैंड की मांग को आधार बनाकर ही किया गया है। इस पार्टी को प्रद्योत विक्रम माणिक्य देववर्मा के द्वारा गठित किया गया है, जो कि त्रिपुरा के अंतिम राजा के बेटे हैं। ग्रेटर त्रिपुरा लैंड तिपरा मोथा की कोर मांग है। इसका मकसद त्रिपुरा के इंडिजिनस लोगों को संविधान के मुताबिक उनके अधिकार दिलवाना है। इसके मुताबिक संविधान के अनुच्छेद दो और तीन के तहत त्रिपुरा की 19 इंडिजिनस ट्राइब्स के लिए अलग राज्य का गठन करना है। गौरतलब है कि त्रिपुरा भारत के उत्तर पूर्व में स्थित एक राज्य है। ये अपनी सीमा बांग्लादेश, असम और मिजोरम से साझा करता है। त्रिपुरा बांग्लादेश से उत्तर, पश्चिम और दक्षिण तीनों तरफ से घिरा हुआ है। त्रिपुरा चौरासी फीसदी अंतर्राष्ट्रीय सीमा से घिरा है। ये देश के अन्य हिस्सों में एन एच चौवालीस के जरिए जुड़ा हुआ है। त्रिपुरा की आधिकारिक भाषाएं बांग्ला, कोकबोरोक और अंग्रेजी है। आपको बता दें कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो के मुताबिक संसद विधि द्वारा ऐसे टर्म्स और कंडीशंस पर जिन्हें वो ठीक समझे नए राज्यों का संघ में प्रवेश करा सकती है। वहीं अनुच्छेद तीन के मुताबिक संसद नए राज्यों का गठन मौजूदा राज्यों के क्षेत्रफल, सीमा या नामों में परिवर्तन कर सकती है।
संसद मौजूदा राज्यों का क्षेत्रफल घटा या बढ़ा भी सकती है। इस खबर की अहमियत को समझने के लिए साल 2015 में UPSC द्वारा सीएपीएफ की प्रारंभिक परीक्षा में पूछे गए सवाल पर गौर कीजिए। सवाल पूछा गया था कि भारत के संविधान के अनुच्छेद तीन के अनुसार संसद कानून द्वारा किसी भी देश पर युद्ध की घोषणा करना, किसी राज्य की सीमाओं में परिवर्तन करना, किसी भी राज्य का क्षेत्रफल बढ़ाना, किसी भी राज्य के भीतर एक स्वायत्त परिषद की स्थापना करना, कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनना था कि इनमें से क्या कर सकती है। इसका सही जवाब है विकल्प C. Apple micro LED display की तरफ शिफ्ट करने की तैयारी कर रहा है। Micro LED self illuminating diodes हैं। ये ओलेड यानी OLED यानी ऑर्गेनिक लाइट एमिटिंग डायोड की तुलना में बेहतर कलर रिप्रोडक्शन और ज़्यादा ब्राइट होते हैं। माइक्रो एलईडी तकनीक का आधार सेफायर है। सेफायर हमेशा अपने बूते चमक सकते हैं। माइक्रो एलईडी स्क्रीन कई छोटी मगर स्ट्रॉन्ग लाइट से तैयार होती है। इसमें पिक्चर को कई सारे लाइट एमिटिंग डायोड के जरिए जनरेट किया जाता है। सैमसंग कंपनी माइक्रो एलईडी की दुनिया की पायनियर यानी अग्रदूत है। सैमसंग के मुताबिक माइक्रो एलईडी बहुत छोटी होती है। हमारे बाल के एक सेंटीमीटर को अगर 200 छोटे टुकड़ों में काटा जाए, उस एक टुकड़े के बराबर ये होता है। ये सभी माइक्रो एलईडी एक सेमीकंडक्टर होते हैं जो कि इलेक्ट्रिक सिग्नल रिसीव करते हैं। ये माइक्रो एलईडी एक मॉड्यूल बनाते हैं। ये मॉड्यूल्स कंबाइन होकर स्क्रीन बनाते हैं। Micro LED resolution free, bezel free, ratio free और साइज फ्री होते हैं। साइज फ्री से मतलब क्या है? साइज फ्री से मतलब है कि स्क्रीन को प्रैक्टिकल यूज के मुताबिक किसी भी आकार में तैयार किया जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट की न्यायिक समीक्षा शक्ति एक बार फिर से खबरों में है। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने एक नौ पेज का आदेश जारी किया। इसके मुताबिक अगर कॉलेजियम ने किसी जज को संवैधानिक कोर्ट में नियुक्त करना तय किया है, अब इसे न्यायिक समीक्षा के दायरे में नहीं लाया जा सकता। कहने का मतलब ये कि कोर्ट की न्यायिक समीक्षा की शक्ति कॉलेजियम के निर्णय को रिकंसिडर करने के लिए नहीं लागू होगी। न्यायिक समीक्षा की शक्ति के तहत सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट किसी कानून को संविधान का उल्लंघन करने पर रद्द तक कर सकते हैं। न्यायिक समीक्षा की शक्ति संविधान के अनुच्छेद तेरह से मिलती है। भारतीय संविधान में इसे यूएसए के संविधान से अपनाया गया है। न्यायिक समीक्षा की अवधारणा की उत्पत्ति ही यूएसए से हुई है। इसकी उत्पत्ति पहली बार मार्बरी बनाम मेडिसिन मामले में हुई थी। गौरतलब है कि शक्ति पृथक्करण के सिद्धांत के मुताबिक लोकतंत्र का हर स्तंभ, जैसे कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका, अपने कार्यों को अलग-अलग और अलग संस्था के तौर पर करते हैं। भारत में कार्यपालिका नीतिगत निर्णयों और कानूनों को लागू करने के लिए जिम्मेदार है। विधायिका कानूनों का निर्माण करती है। न्यायपालिका विवादों को सुलझाने के लिए जिम्मेदार है। शक्ति का पृथक्करण सिद्धांत भारतीय संविधान के मूलभूत सिद्धांत का हिस्सा है। इसका मतलब हुआ कि ऐसा कोई कानून या संशोधन पारित नहीं किया जा सकता जो इस सिद्धांत को सीमित करता हो। सभी संस्थाएं आपस में एक दूसरे पर चेक एंड बैलेंस रखती हैं, लेकिन एक दूसरे के कार्यों में हस्तक्षेप नहीं करती। न्यायपालिका न्यायिक समीक्षा के जरिए कार्यपालिका और विधायिका पर नियंत्रण करती है। विधायिका कार्यपालिका के कार्यों की समीक्षा करती है।
आइए अब जल्दी से देखें आज के बुलेटिन पर क्या सवाल बन सकते हैं। पहला सवाल, सरोजनी नायडू के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। उनका जन्म वर्तमान पश्चिम बंगाल में हुआ था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता करने वाली वो पहली महिला थीं। स्वतंत्रता सेनानी के अलावा इनका योगदान साहित्य में भी रहा है। उपर्युक्त में से सही कथन या कथनों का चुनाव कीजिए। केवल एक, केवल दो और तीन, केवल एक और तीन या फिर केवल तीन। अगला सवाल है, माइक्रो एलईडी का प्रयोग डिजिटल डिवाइसेज में किया जा रहा है, इसके लाभ क्या हैं? Micro LED resolution free, bezel free, ratio free और साइज फ्री होते हैं। ओएलईडी की तुलना में बेहतर कलर रिप्रोडक्शन और ज़्यादा ब्राइट होते हैं। सही कथन या कथनों को चुनना है। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, न तो एक नहीं दो। आइए देखें पिछले बुलेटिन में मैंने आपसे क्या सवाल पूछे थे, उनके सही जवाब क्या हैं। पहला सवाल था, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नॉर्ड स्ट्रीम एक गैस पाइपलाइन है। सीआईए यूरोपीय यूनियन की जांच एजेंसी है। सही कथन चुनना था कूट के माध्यम से। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, न तो एक नहीं दो। सही जवाब है इसका विकल्प ए, यानी केवल एक। सीआईए यूएसए की जांच एजेंसी है। अगला सवाल मैंने पूछा था, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। क्लाइमेट इनइक्वलिटी रिपोर्ट 2023 यूएनईपी के द्वारा जारी की जाती है। केल्प फॉरेस्ट स्थलीय इकोसिस्टम का एक प्रकार है और कूट के माध्यम से सही कथन चुनना था। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी, यानी न तो एक और न ही दो, यानी दोनों कथन गलत है। वर्ल्ड इनइक्वलिटी लैब ने क्लाइमेट इनइक्वलिटी रिपोर्ट 2023 जारी की है। केल्प फॉरेस्ट मरीन इकोसिस्टम का एक प्रकार है। सुप्रीम कोर्ट में मद्रास हाई कोर्ट में एल विक्टोरिया गौरी की नियुक्ति पर विवाद देखने को मिला था। गौरतलब है कि कॉलेजियम ने विक्टोरिया गौरी को हाई कोर्ट में प्रमोट करने की सिफारिश की थी। हालांकि इस नियुक्ति पर विवाद शुरू हुआ जब मद्रास हाई कोर्ट के वकीलों ने उन पर नफरती भाषण देने का आरोप लगाया। साथ ही भारत के मुख्य न्यायाधीश से सिफारिश को वापस लेने की मांग की थी। सुप्रीम कोर्ट ने इसमें हस्तक्षेप करने से इनकार कर दिया था। साथ ही साफ किया था कि एक उम्मीदवार की राजनीतिक संबद्धता या उनके विचारों की सार्वजनिक अभिव्यक्ति न्यायाधीश के रूप में उनके काम को प्रभावित नहीं करती। उसके बाद विक्टोरिया गौरी ने मद्रास हाई कोर्ट के एक अतिरिक्त न्यायाधीश के रूप में शपथ ली। इसके बाद विशेषज्ञों ने चिंता जाहिर की है। दरअसल हाई कोर्ट के जजों की शपथ का वर्णन संविधान की अनुसूची तीन में किया गया है। अनुसूची तीन के मुताबिक हाई कोर्ट के जज की शपथ में कहा जाता है कि वे बिना किसी पक्षपात के न्याय करेंगे। ये शपथ हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जजेस के लिए यूनिक है। वे संविधान के प्रहरी माने जाते हैं। इसी के मद्देनजर विशेषज्ञों का सवाल है कि धार्मिक कट्टरता दिखाने वाला व्यक्ति इस शपथ का निर्वहन कैसे कर पाएगा। आपको बता दें कि संविधान की अनुसूची तीन में संघीय मंत्री, संसद के निर्वाचन के अभ्यर्थी, सांसद सदस्य, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों, कैग, किसी राज्य के मंत्री, राज्य विधानमंडल के निर्वाचन के लिए अभ्यर्थी, राज्य विधानमंडल के सदस्य और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की शपथ का प्रारूप दिया गया है।
यहां पर ध्यान रखना है कि राष्ट्रपति की शपथ का प्रारूप अनुसूची तीन में नहीं दिया गया। इस खबर की अहमियत को समझने के लिए साल 2017 में प्रारंभिक परीक्षा में पूछे गए सवाल पर गौर करते हैं। सवाल पूछा गया था, भारतीय संविधान की तृतीय अनुसूची में निम्नलिखित में से क्या उपबंधित है? संघ के मंत्री के लिए पद की शपथ का प्रारूप, उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश द्वारा ली जाने वाली शपथ का प्रारूप, भारत के राष्ट्रपति की पद की शपथ का प्रारूप, संसद के सदस्य द्वारा ली जाने वाली शपथ का प्रारूप। कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनना था। एक दो तीन, दो तीन चार, एक दो चार या फिर एक दो तीन और चार। इसका सही जवाब है विकल्प सी। हालिया शोध के मुताबिक वैज्ञानिकों ने 12 फोल्ड सिमेट्री वाले क्वासी क्रिस्टल के नए प्रकार की खोज की है। ये क्वासी क्रिस्टल यूएसए के नेब्रास्का में मिला है। वैज्ञानिकों का मानना है कि क्वासी क्रिस्टल किसी एक्सीडेंटल इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज के जरिए तैयार हुआ है। क्वासी क्रिस्टल क्रिस्टल जैसे ही पदार्थ होते हैं, लेकिन इनमें संरचना का फर्क होता है। क्रिस्टल में परमाणु रिपीटिंग पैटर्न में अरेंज्ड होते हैं, जबकि क्वासी क्रिस्टल में परमाणु एक पैटर्न में अरेंज तो होते हैं, लेकिन ये पैटर्न रिपीट नहीं होता। क्वासी क्रिस्टल का प्रयोग non stick frying pan, acupuncture के लिए बनने वाले निडल्स और रेजर ब्लेड में किया जाता है। गौरतलब है कि साल 2011 में डॉन शैचमैन को क्वासी क्रिस्टल की खोज के लिए रसायन के नोबेल पुरस्कार से नवाजा गया था। उन्होंने ये खोज उन्नीस सौ बिरासी में की थी। उससे पहले तक भौतिक विज्ञानियों का मानना था कि हर क्रिस्टल एक रिपीटेड पैटर्न फॉलो करता है। इसके बाद से इनका उत्पादन लैब्स में किया जाने लगा। प्राकृतिक तौर पर क्वासी क्रिस्टल का मिलना एक रेयर इवेंट है। यूएसए में मिला क्वासी क्रिस्टल प्राकृतिक तौर पर हासिल हुआ तीसरा क्वासी क्रिस्टल है। पहली बार साल 2009 में यह रूस में मिला था। दूसरी बार साल 2021 में न्यू मैक्सिको से हासिल हुए डेब्रिस से मिला था। न्यू मैक्सिको यूएसए का एक राज्य है। यहाँ पर साल 1945 में दुनिया में पहली बार न्यूक्लियर एक्सप्लोजन टेस्ट हुआ था। ये क्वासी क्रिस्टल इसी साइट के डेब्रिस से हासिल हुआ था। यूएसए द्वारा किए गए इस टेस्ट का कोड था Trinity. India the Modi question documentary के चलते सुर्खियों में आई बीबीसी एक बार फिर से खबरों में है। दरअसल इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने बीबीसी के दिल्ली और मुंबई ऑफिस में सर्वे किया। सीबीडीटी यानी central board of direct taxes के सीनियर ऑफिशियल्स के मुताबिक ये सर्च नहीं था, सर्वे था। इसकी वजह बीबीसी द्वारा टैक्स इवेजन यानी कर वंचन और अनियमितताओं को बताया गया है। हम समझते हैं कि सर्च और सर्वे में फर्क क्या है। इनकम टैक्स एक्ट 1961 ऑफिशियल्स को किसी भी प्रेमाइस में, चाहे वो घर हो या दुकान हो, फैक्ट्री हो, ऑफिस हो, एंट्री की यानी प्रवेश की शक्ति देता है, जहां पर official search and seize operation कर सकते हैं। सर्वे की शक्ति इनकम टैक्स 1961 की धारा 133 ए के जरिए मिलती है।
सर्वे केवल बिजनेस प्रीमाइस में ही कंडक्ट किए जा सकते हैं। बिजनेस आवर्स के दौरान यानी उन्हीं घंटों के दौरान किया जा सकता है, जबकि सर्च ऑपरेशन दिन में किसी भी वक्त किया जा सकता है। सर्वे के दौरान आईटी ऑफिशियल्स डॉक्यूमेंट्स देखते हैं, जैसे कि bank accounts, books of accounts, stock और नॉन वैल्यूएबल डॉक्यूमेंट्स। सर्च के दौरान असहयोग की स्थिति में ऑफिशियल्स किसी दरवाजे, खिड़की आदि को तोड़ सकते हैं। सर्वे के दौरान ऐसा नहीं किया जा सकता। एक तरह से सर्वे सर्च ऑपरेशन का जेंटल वर्जन है। इसका प्राथमिक मकसद सूचनाएं जुटाना होता है। आपको बता दें कि बीबीसी का गठन एक प्राइवेट कॉरपोरेशन के तौर पर 18 अक्टूबर 1922 को हुआ था। तब इसे ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कंपनी के नाम से जानते थे। साल 1926 में हुई स्ट्राइक के कवरेज के चलते बीबीसी को ब्रिटेन की जनता की सराहना मिली। इसी साल ब्रिटेन की संसदीय समिति ने इस कंपनी को क्राउन चार्टेड ऑर्गेनाइजेशन का दर्जा देने की सिफारिश की। इसे ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन नाम दिया गया। कंपनी अंतिम रूप से संसद के प्रति जवाबदेह हो गई, हालांकि अपनी गतिविधियों के लिए इसे स्वतंत्रता हासिल रही। तेरह फरवरी को एपिडा यानी agricultural and processed food products export development authority ने अपना सैंतीसवां स्थापना दिवस मनाया। एपिडा का गठन संसद ने एक्ट के जरिए किया था। यह अपने अस्तित्व में तेरह फरवरी उन्नीस सौ छियासी को आई। एपिडा भारत सरकार के वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय के तहत एक स्वायत्त निकाय है, यानी कि ऑटोनॉमस बॉडी है। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। एपिडा को एपिडा अधिनियम की अनुसूची एक में शामिल सत्रह कृषि और प्रसंस्कृत खाद्य उत्पाद के निर्यात संवर्धन और विकास की जिम्मेदारी सौंपी गई है। बासमती चावल को एपिडा एक्ट की अनुसूची दो में शामिल किया गया है। इसके अलावा एपिडा को चीनी के आयात की निगरानी की जिम्मेदारी भी सौंपी गई है। एपिडा कृषि उत्पादों के निर्यात को बढ़ावा देने के लिए बुनियादी ढांचे और गुणवत्ता को बढ़ाने के अलावा बाजारों के विकास में भी काम कर रही है। आइए जल्दी से देखते हैं आज के बुलेटिन पर आधारित क्या सवाल बनते हैं। पहला सवाल है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। प्राकृतिक तौर पर क्वासी क्रिस्टल बहुतायत में पाए जाते हैं। क्वासी क्रिस्टल की खोज के लिए 2011 में डॉन शैचमैन को नोबेल दिया गया था। कूट का प्रयोग कर सही कथन चुनना है। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, न तो एक नहीं दो। अगला सवाल, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। संविधान की अनुसूची तीन में राज्यों के लिए राज्यसभा की सीटों का वर्णन है। Agricultural and processed food products export development authority Bharat सरकार के कृषि मंत्रालय के तहत स्वायत्त संस्था है। कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनना है। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, न तो एक नहीं दो। आइए देखते हैं पिछले बुलेटिन पर आधारित क्या प्रश्न पूछे गए थे और उनके सही जवाब क्या है। पहला सवाल था, सरोजनी नायडू के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। उनका जन्म वर्तमान पश्चिम बंगाल में हुआ था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता करने वाली पहली महिला थी वो। स्वतंत्रता सेनानी के अलावा इनका योगदान साहित्य में भी रहा है।
सही कथन को चुनना था, केवल एक, केवल दो और तीन, केवल एक और तीन या फिर केवल तीन। सही जवाब है विकल्प डी, यानी केवल तीसरा कथन सही है। सरोजनी नायडू का जन्म वर्तमान हैदराबाद में हुआ था। वे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता करने वाली पहली भारतीय महिला थीं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता करने वाली पहली महिला एनी बेसेंट थी। दूसरा सवाल मैंने पूछा था, माइक्रो एलईडी का प्रयोग डिजिटल डिवाइसेज में किया जाता है, इसके लाभ क्या हैं? Micro LED resolution free, bezel free, ratio free और साइज फ्री होते हैं। ओएलईडी की तुलना में बेहतर कलर रिप्रोडक्शन और ज़्यादा ब्राइट होते हैं। कथन को चुनना था सही कूट के माध्यम से, केवल एक, केवल दो, एक और दो, दोनों न तो एक नहीं दो। विकल्प सी यानी दोनों कथन यहाँ सही है। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने फिजी में विश्व हिंदी सम्मेलन का शुभारंभ किया। विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन भारत और फिजी की सरकार द्वारा मिलकर किया जा रहा है। ये बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन है जिसका आयोजन फिजी में 15 से लेकर 17 फरवरी 2023 के दौरान किया जा रहा है। ग्यारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन 2018 में हुआ था मॉरिशस में। विश्व हिंदी सम्मेलन की परिकल्पना राष्ट्रभाषा प्रचार समिति वर्धा द्वारा 1973 में की गई थी। इसके बाद 1975 में तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने विश्व हिंदी सम्मेलन की शुरुआत की। पहला विश्व हिंदी सम्मेलन नागपुर में आयोजित हुआ था। इस दौरान मॉरिशस के तत्कालीन प्रधानमंत्री सर शिवसागर रामगुलाम ने विश्व स्तर पर हिंदी संबंधित गतिविधियों के समन्वयन के लिए एक संस्था की स्थापना का विचार रखा। लगातार कई विश्व हिंदी सम्मेलनों में मंथन के बाद मॉरिशस में विश्व हिंदी सचिवालय स्थापित करने पर भारत और मॉरिशस की सरकारों के बीच सहमति हुई। दोनों सरकारों के बीच समझौते पर हस्ताक्षर हुए। मॉरिशस की विधानसभा में अधिनियम पारित किया गया। 11 फरवरी 2008 को विश्व हिंदी सचिवालय ने आधिकारिक रूप से काम करना शुरू किया। सचिवालय का मुख्य मकसद एक अंतर्राष्ट्रीय भाषा के रूप में हिंदी का प्रचार करना है। साथ ही हिंदी को संयुक्त राष्ट्र संघ की आधिकारिक भाषा बनाने के लिए एक वैश्विक मंच तैयार करना भी है। आपको बता दें कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 343 के तहत संघ की आधिकारिक भाषा हिंदी देवनागरी लिपि में होगी। वहीं संविधान के अनुच्छेद 351 में केंद्र सरकार का यह कर्तव्य होगा कि वह हिंदी को बढ़ावा दे, ये बातें कही गई हैं। हिंदी भारत की आधिकारिक भाषा है। भारत के अलावा सात अन्य देशों में हिंदी का इस्तेमाल मातृभाषा के तौर पर किया जाता है। इन देशों में Fiji, New Zealand, Singapore, Jamaica, Trinidad and Tobago, Mauritius और फ्रेंच गुयाना है।
राजस्थान सरकार का राइट टू हेल्थ बिल ठंडे बस्ते में जाता हुआ दिखाई दे रहा है। इसे लेकर प्राइवेट डॉक्टर्स और हॉस्पिटल्स का विरोध लगातार जारी है। दरअसल राजस्थान की गहलोत सरकार पिछले साल सितंबर में राइट टू हेल्थ बिल लेकर आई थी। अगर ये बिल पारित हो जाता है तो राजस्थान देश का पहला राज्य होगा जहां पर स्वास्थ्य को लेकर ऐसा कानून होगा। प्राइवेट डॉक्टर्स और हॉस्पिटल्स के द्वारा बिल में कुछ संशोधनों को लेकर स्ट्राइक भी किया गया है। सरकार के मुताबिक बिल का मकसद है लोगों के स्वास्थ्य की रक्षा करना, साथ ही उन्हें समय से पहले मौत से बचाना और स्वास्थ्य पर होने वाले खर्च के चलते लोगों की जेब पर पड़ने वाले बोझ को कम करना। बिल के मुताबिक राजस्थान के निवासियों को किसी भी हेल्थ केयर इस्टेब्लिशमेंट से स्वास्थ्य सुविधाएं हासिल करने का अधिकार होगा। इसमें निजी क्षेत्र के हॉस्पिटल्स शामिल हैं। बिल में ये साफ नहीं है कि इन फ्री स्वास्थ्य सेवाओं के एवज में निजी क्षेत्रों को रिइम्बर्स किया जाएगा या फिर नहीं। इससे उन्हें संविधान से अनुच्छेद उन्नीस एक जी के तहत मिले मौलिक अधिकार का उल्लंघन हो सकता है। बिल के प्रावधानों को पूरा करने से राज्य पर वित्तीय बोझ भी बढ़ेगा। बिल में इस बोझ के लिए अतिरिक्त फंड की व्यवस्था की बात नहीं की गई है। बिल में हेल्पलाइन सेंटर और वेब पोर्टल के गठन की बात कही गई है। अगर अधिकारों का हनन होता है तो ऐसे मामले की शिकायत पर संबंधित ऑफिसर को 24 घंटे में रिस्पॉन्ड करना होगा। अगर इस टाइम फ्रेम से ज़्यादा वक्त लगता है तो डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी इन मामलों को सुलझा के रिपोर्ट को 30 दिनों के भीतर अपलोड करेगी। इस रिपोर्ट में मरीज के मेडिकल हिस्ट्री भी होंगे, जिससे मरीज की निजता का उल्लंघन हो सकता है। आपको बता दें कि अनुच्छेद उन्नीस एक जी के तहत किसी भी व्यापार, व्यवसाय या प्रोफेशन को अपनाने की स्वतंत्रता की बात कही गई है। भारतीय संविधान में स्वास्थ्य का अधिकार नहीं दिया गया है। हालांकि संविधान के नीति निदेशक तत्वों में सार्वजनिक स्वास्थ्य को लेकर प्रावधान हैं। इसके अलावा अनुच्छेद 243 जी में स्थानीय निकायों को सार्वजनिक स्वास्थ्य को मजबूत करने की बात कही गई है। यूनियन कैबिनेट ने दो लाख पंचायतों में पैक्स यानी प्राइमरी एग्रीकल्चरल क्रेडिट सोसाइटी के गठन को मंजूरी दी है। इन्हें पांच सालों में गठित किया जाएगा। गौरतलब है कि पैक्स यानी पीएसीएस गांव के स्तर पर क्रेडिट सोसाइटीज होती हैं। ये तीन स्तरीय कोऑपरेटिव क्रेडिट स्ट्रक्चर का लास्ट लिंक होती हैं। कोऑपरेटिव क्रेडिट स्ट्रक्चर में राज्य के स्तर पर एससीबीज यानी स्टेट कोऑपरेटिव बैंक्स होते हैं। एससीबीज से क्रेडिट डीसीसीबीज यानी डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक्स को ट्रांसफर किया जाता है। डीसीसीबीज जिले के स्तर पर काम करती हैं। डीसीसीबी पीएसीएस के साथ मिलकर काम करती हैं, जिनकी पहुंच सीधे किसानों तक होती है। पीएसीएस में किसान ही सदस्य होते हैं। इनमें ऑफिशियल्स का चुनाव इन्हीं सदस्यों के बीच में से होता है। पैक्स शॉर्ट टर्म लोन के लिए काम करती है। इससे किसान अपने बीज और उर्वरक की ज़रूरतों को पूरा कर सकते हैं। बैंक्स ये लोन सात परसेंट के दर पर मुहैया कराती हैं। इसमें केंद्र सरकार तीन परसेंट और राज्य की सरकारें दो परसेंट की सब्सिडी देती हैं। इस तरह किसानों को लोन जो प्राप्त होता है वो मात्र दो प्रतिशत की दर पर हासिल होता है। पैक्स की सबसे बड़ी खासियत है कि ये कम पेपर वर्क में शॉर्ट टर्म के लिए लोन मुहैया कराती है।
अनुसूचित व्यावसायिक बैंक्स में किसानों को बहुत सारे पेपर वर्क से गुजरना पड़ता है। यूनियन कैबिनेट ने centrally sponsored vibrant village programme को मंजूरी दी है। इस योजना को वित्त वर्ष 2022-23 से 2025-26 तक के लिए मंजूरी दी गई है। कार्यक्रम के तहत देश की उत्तरी सीमा से सटे गांवों में व्यापक विकास कार्यों को अंजाम दिया जाएगा। कार्यक्रम के पहले चरण में छह सौ बासठ गांवों में रोजगार के अवसर सृजित किए जाएंगे, जिससे स्थानीय जनसंख्या का प्रवासन रुक सके। लोगों का प्रवासन रुकने से सीमावर्ती क्षेत्रों की सुरक्षा में भी इजाफा होगा। गांव के स्तर पर स्थानीय प्राकृतिक और मानवीय संसाधनों की पहचान की जाएगी। इन्हें हब एंड स्पोक मॉडल पर विकसित किया जाएगा। इन सीमावर्ती राज्यों में अवसंरचना विकास और रोजगार के अवसर सृजित होंगे। वाइब्रेंट विलेज एक्शन प्लान को जिला प्रशासन द्वारा ग्राम पंचायत की मदद से तैयार किया जाएगा। वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम की घोषणा बजट स्पीच 2022 में की गई थी। इसमें साफ किया गया है कि कार्यक्रम की overlapping border area development programme के साथ नहीं होगी। आइए जल्दी से देखते हैं आज के बुलेटिन पर आधारित क्या सवाल बन सकते हैं। पहला सवाल है, विश्व हिंदी सम्मेलन के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। बारहवें विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन मॉरिशस में किया गया था। पहले विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह के कार्यकाल में किया गया था। उपर्युक्त में से सही कथन या कथनों को चुनिए। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, न तो एक न ही दो। अगला प्रश्न है, वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम संबंधित है उत्तर पूर्वी राज्यों के गांवों में अवसंरचना के विकास से, देश के हर गांव में 5G सेवाएं पहुंचाने से, उत्तरी सीमा के गांवों में अवसंरचना विकास से, सभी गांवों की स्थानीय संस्कृति के पहलुओं को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहचान दिलाने से। आइए जल्दी से देखें पिछले बुलेटिन में मैंने क्या सवाल पूछे थे और सही जवाब क्या है। पहला सवाल था, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। प्राकृतिक तौर पर क्वासी क्रिस्टल बहुतायत में पाए जाते हैं। क्वासी क्रिस्टल की खोज के लिए 2011 में डॉन शैचमैन को नोबेल दिया गया था। कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनना था। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, न तो एक और नहीं दो। सही जवाब है विकल्प बी यानी केवल दो। पहला कथन गलत है। प्राकृतिक तौर पर क्वासी क्रिस्टल का मिलना एक रेयर इवेंट होता है। अगला सवाल मैंने आपसे पूछा था, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। संविधान की अनुसूची तीन में राज्यों के लिए राज्यसभा की सीटों का वर्णन है। Agricultural and processed food products export development authority Bharat सरकार के कृषि मंत्रालय के तहत स्वायत्त संस्था है। कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनना था। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, न तो एक और नहीं दो। इसका सही जवाब है विकल्प डी यानी दोनों कथन गलत हैं। संविधान की अनुसूची तीन में कई संवैधानिक पदों की शपथ का प्रारूप दिया गया है। एपिडा भारत सरकार के वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय के तहत एक स्वायत्त निकाय है।
हाल ही में एनएचआरसी यानी राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ने मेंटल हेल्थ केयर के हॉस्पिटल्स पर रिपोर्ट जारी की है। रिपोर्ट 46 सरकार द्वारा संचालित मेंटल हेल्थ केयर हॉस्पिटल्स पर आधारित है। इनमें से तीन केंद्र सरकार द्वारा, बाकी अन्य राज्य सरकारों द्वारा संचालित किए जाते हैं। रिपोर्ट के मुताबिक इन हॉस्पिटल्स में मरीजों को रिकवरी के बाद रखा जा रहा है, जिससे मानसिक रोगों से जूझ रहे लोगों के मानवाधिकारों का उल्लंघन होता है। इससे संविधान में मिले अनुच्छेद 21 का भी उल्लंघन होता है। इसके अलावा अवसंरचना की कमी, डॉक्टर्स की कमी, बाकी की सुविधाओं की स्थिति भी खराब है। एनएचआरसी ने मेंटल हेल्थ केयर एक्ट 2017 के लागू होने के असेसमेंट को लेकर रिपोर्ट तैयार की थी। मेंटल हेल्थ केयर रिपोर्ट 2017 पर प्रभावित व्यक्ति को सरकार द्वारा चलाए जा रहे हॉस्पिटल से मेंटल हेल्थ केयर ट्रीटमेंट की गारंटी देता है। गौरतलब है कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का गठन 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे में हुआ था। इसे मानवाधिकार अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के जरिए गठित किया गया था। इस अधिनियम को protection of human rights amendment act 2006 के जरिए संशोधित भी किया गया था। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का गठन पेरिस सिद्धांतों के अनुरूप हुआ है। ये देश में मानवाधिकारों को बढ़ावा देने के लिए जिम्मेदार है। आरबीआई ने साफ किया है कि डेबिट कार्ड्स पर दिए जा रहे लोन्स और ईएमआई यानी इक्वेटेड मंथली इंस्टॉलमेंट को आरबीआई की डिजिटल लेंडिंग गाइडलाइंस से शासित किया जाएगा। क्रेडिट कार्ड्स पर चल रहे प्रोग्राम्स को master direction on credit card and debit card issuance 2022 के जरिए ही शासित किया जाएगा। हालांकि क्रेडिट कार्ड के ऐसे लोन उत्पाद जो ईएमआई के इतर हैं और master direction on credit card and debit card issuance 2022 में कवर नहीं हैं, उन्हें डिजिटल लेंडिंग गाइडलाइंस के तहत ही शामिल किया जाएगा। डिजिटल लेंडिंग गाइडलाइंस के मुताबिक इसके दायरे में आने वाले निकायों को एक केएफएस यानी कि फैक्ट्स स्टेटमेंट सौंपना होगा। केएफएस में annual percentage rate, recovery mechanism और शिकायतों का निवारण आदि को मेंशन करना होता है। आरबीआई के मुताबिक सभी एलएसपी यानी लेंडिंग सर्विस प्रोवाइडर्स को इन गाइडलाइंस के मुताबिक काम करना होगा। आपको बता दें कि डिजिटल लेंडिंग से मतलब है कि एक रिमोट और ऑटोमेटेड डिजिटल लेंडिंग प्रोसेस जिसमें loan approval, recovery, credit assessment आदि डिजिटल तकनीकी के जरिए किए जाते हों। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 16 फरवरी को जल जन अभियान का शुभारंभ वर्चुअली किया है। इसकी शुरुआत राजस्थान के सिरोही जिले में आबू रोड से की गई। इस मौके पर केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत और फिल्म अभिनेता नाना पटेकर मौजूद रहे। इस राष्ट्रव्यापी कैंपेन का संचालन ब्रह्मकुमारी संगठन और जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा किया जाएगा। इसके तहत आठ महीनों के भीतर देश के 5000 से ज्यादा जल निकायों को संरक्षित किया जाएगा। साथ ही नए जल निकायों का गठन भी किया जाएगा। इस कैंपेन में 10 करोड़ लोगों तक पहुंच बनाने का लक्ष्य रखा गया है। इसमें माना गया है कि जन चेतना का विकास करके ही जल संरक्षण के लक्ष्य को हासिल किया जा सकता है। प्रजापिता ब्रह्मकुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय को ब्रह्मकुमारीज के नाम से जाना जाता है। भारत में इसका गठन साल 1936 में ब्रह्मा बाबा के द्वारा किया गया था। इसका अंतर्राष्ट्रीय मुख्यालय राजस्थान के माउंट आबू में स्थित है। भारत के बाहर ब्रह्मकुमारीज का प्रचार प्रसार साल 1971 से हुआ है। इसके सेंटर्स 120 से ज्यादा देशों में मौजूद हैं। इसका मकसद लोगों में आध्यात्मिक ज्ञान से रूबरू कराना है। इसमें मेडिटेशन और अध्ययन जैसी गतिविधियां शामिल की जाती हैं। आपको बता दें कि जल शक्ति मंत्रालय द्वारा जल जीवन मिशन योजना भी चलाई जा रही है, जिसका मकसद देश के सभी ग्रामीण घरों में नल कनेक्शन के जरिए 2024 तक पीने का साफ पानी पहुंचाना है। इसे 15 अगस्त 2019 को लॉन्च किया गया था। 18 फरवरी 2023 को 12 चीते दक्षिण अफ्रीका से भारत ट्रांसलोकेट किए जाने हैं। ये चीते मध्य प्रदेश के कुनो नेशनल पार्क में लाए जा रहे हैं। ध्यान रहे, सितंबर 2022 में चीते नामीबिया से लाए गए थे। दुनिया में सबसे ज्यादा चीतों की संख्या नामीबिया में पाई जाती है। दुनिया के तकरीबन 7000 चीते दक्षिण अफ्रीका, नामीबिया और बोत्सवाना में पाए जाते हैं। पर्यावरण मंत्रालय के मुताबिक चीतों के वापस लाए जाने से भारत के नेशनल नेचुरल हेरिटेज को रिस्टोर किया जा सकेगा। गौरतलब है कि कुनो नेशनल पार्क मध्य प्रदेश के श्योपुर जिले में है। इसका नाम कुनो नदी के नाम पर पड़ा हुआ है। ये नदी पार्क में दक्षिण से उत्तर की ओर प्रवाहित होती है। ये पार्क को दो भागों में विभाजित करती है। चीते साल उन्नीस सौ बावन में देश से एक्सटिंक्ट यानी कि विलुप्त घोषित किए गए थे। देश के अंतिम चीते की मौत अविभाजित मध्य प्रदेश के छत्तीसगढ़ में कोरिया जिले के साल वनों में हुई थी। आपको बता दें कि चीता जमीन पर फास्टेस्ट मैमल है और इसका वैज्ञानिक नाम एसिनोनिक्स जिबुतस है। इसकी स्पीड सत्तानवे से 113 किलोमीटर प्रति घंटे हो सकती है। जंगल में इसका एवरेज लाइफ स्पैन 14 साल तक, जबकि कैप्टिविटी में 20 साल तक हो सकता है। आमतौर पर ये रहने के लिए ओपन ग्रासलैंड्स पसंद करते हैं। पहले ये पूरे एशिया और अफ्रीका में पाए जाते थे, लेकिन अब हैबिटेट लॉस और इसके शिकार यानी प्रे कम हो जाने से विलुप्ति के कगार पर हैं। आइए अब बात करते हैं बुलेटिन पर आधारित प्रश्नों की। पहला प्रश्न है, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का गठन 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को हुआ था। इसका गठन पेरिस सिद्धांतों के अनुरूप हुआ था। सही कथन या कथनों को चुनिए, केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक ना ही दो। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। जल जन अभियान की शुरुआत राजस्थान से की गई। दुनिया में सबसे ज्यादा चीतों की संख्या दक्षिण अफ्रीका में पाई जाती है। उपरोक्त में से कौन सा गलत कथन है उसका चुनाव कीजिए। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना ही एक ना ही दो।
आइए अब नजर डालते हैं पिछले बुलेटिन पर आधारित प्रश्नों पर और जानते हैं उनके सही उत्तर। प्रश्न था, विश्व हिंदी सम्मेलन के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। बारहवें विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन मॉरिशस में किया गया था। पहले विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह के कार्यकाल में किया गया था। उपयुक्त में से सही कथन या कथनों का चुनाव कीजिए। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक ना ही दो। इसका सही जवाब है विकल्प डी। बारहवें विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन फिजी में किया जा रहा है। पहले विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के कार्यकाल में किया गया था। अगला प्रश्न था, वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम संबंधित है उत्तर पूर्वी राज्यों के गांवों में अवसंरचना के विकास से, देश के हर गांव में 5G सेवाएं पहुंचाने से, उत्तरी सीमा के गांवों में अवसंरचना के विकास से, या सभी गांवों की स्थानीय संस्कृति के पहलुओं को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहचान दिलाने से। इसका सही जवाब है विकल्प सी। दुनिया की एक और बड़ी कंपनी भारतीय मूल के सीईओ को नियुक्त करने वाली है। दरअसल यूट्यूब की पूर्व सीईओ सुसान वोजस्की ने इस्तीफा दे दिया है। इसके बाद यूट्यूब की पेरेंट कंपनी अल्फाबेट ने नए सीईओ नील मोहन के नाम की घोषणा की है। वर्तमान में नील मोहन यूट्यूब में चीफ प्रोडक्ट ऑफिसर हैं। नील मोहन का नाम इंडियन अमेरिकन सीईओ की लीग में शामिल हो गया है। गौरतलब है कि गूगल की पेरेंट कंपनी अल्फाबेट के सीईओ सुंदर पिचाई हैं, माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ सत्या नडेला, एडोब के सीईओ शांतनु नारायण और आईबीएम के सीईओ अरविंद कृष्णा इस लीग के कुछ अन्य बड़े नाम हैं। Leena Nair luxury brand Chanel की सीईओ हैं। यूएसए के वर्कफोर्स में भारतीय मूल के लोगों की संख्या तकरीबन छह फीसदी है। हालांकि टॉप पोजीशन पर यह मौजूदगी इस अनुपात में कहीं ज्यादा है। मेड इन इंडिया मैनेजर के लेखक के मुताबिक कोई और देश अपने नागरिकों को इतने ग्लेडिटोरियल मैनेजर्स में तैयार नहीं करता जितना कि भारत। मतलब ये कि भारतीय एक रफ टफ माहौल में बड़े होते हैं। कॉर्पोरेट स्ट्रेटजिस्ट सी के प्रहलाद के मुताबिक भारतीयों में नेचुरल तौर पर मैनेजर बनने की क्षमता होती है। वे बर्थ सर्टिफिकेट से लेकर डेथ सर्टिफिकेट तक, स्कूल जाने से लेकर जॉब हासिल करने तक ठीक ठाक स्ट्रगल का सामना करते हैं। इसकी एक वजह 1960 में यूएसए की इमिग्रेशन पॉलिसी में हुआ बदलाव भी है। इस दौरान सिविल राइट्स मूवमेंट्स की बदौलत नेशनल ओरिजिन कोटा के स्थान पर स्किल्स को तवज्जो दी जाने लगी। टेरी यानी TERI the energy and resources institute की सालाना आयोजित होने वाली बैठक डब्ल्यूएसडीएस 22 से 24 फरवरी 2023 के बीच नई दिल्ली में होगी। डब्ल्यूएसडीएस से मतलब है वर्ल्ड सस्टेनेबल डेवलपमेंट समिति। इसकी umbrella theme mainstreaming sustainable development and climate resilience for collective action रहेगी।
समिति का आयोजन साल 2001 से किया जा रहा है। टीईआरआई यानी टेरी नई दिल्ली स्थित एक स्वतंत्र रिसर्च इंस्टीट्यूट है। डब्ल्यूएसडीएस टेरी का एक फ्लैगशिप इवेंट है। इस इवेंट के जरिए टेरी की कोशिश रहती है कि जलवायु परिवर्तन से लड़ने के लिए सरकारों, व्यवसायों, अकादमियों और वैज्ञानिकों और युवाओं आदि को एक मंच पर लाया जा सके। टेरी की बात करें तो यह एक स्वतंत्र और बहुआयामी संगठन है। यह जलवायु परिवर्तन, पर्यावरण आदि विषयों में गहन शोध करता है। टेरी के मुख्य क्षेत्र हैं संसाधनों के प्रभावी उपयोग को बढ़ावा देना, सतत प्रक्रियाओं तक पहुंच को बढ़ाना और पर्यावरण पर जलवायु परिवर्तन के प्रभाव को कम करना। साल 2015 में संयुक्त राष्ट्र के सदस्यों द्वारा the 2030 agenda for sustainable development को अपनाया गया था। इसके तहत 17 एसडीजी निर्धारित किए गए हैं। इन लक्ष्यों को साल 2030 तक हासिल किया जाना है। पहला एसडीजी है हर जगह से हर रूप में गरीबी को खत्म करना। दूसरा एसडीजी है भूख को खत्म करना, खाद्य सुरक्षा को हासिल करना। तीसरा है अच्छा स्वास्थ्य। चौथा है गुणवत्ता परक शिक्षा की बात करना। पांचवां लैंगिक समानता की बात करता है। छठवां स्वच्छ जल और स्वच्छता से संबंधित है। सातवां एसडीजी वहनीय और स्वच्छ ऊर्जा से संबंधित है। आठवां गरिमामय काम और आर्थिक समृद्धि से संबंधित है। नवां एसडीजी उद्योग, नवाचार और अवसंरचना से संबंधित है। दसवां असमानता को कम करने से संबंधित है। ग्यारहवां सतत शहरों और समुदायों से संबंधित है। बारहवां एसडीजी जिम्मेदार खपत और उत्पादन से संबंधित है। तेरहवां एसडीजी जलवायु परिवर्तन से संबंधित है। चौदहवां सतत विकास के लिए महासागरों, समुद्रों और समुद्री संसाधनों का संरक्षण और सतत उपयोग से संबंधित है। पंद्रहवां एसडीजी जमीन पर जीवन से संबंधित है। सोलहवां एसडीजी शांति, न्याय और मजबूत संस्थानों से और वहीं सत्रहवां एसडीजी लक्ष्यों की प्राप्ति की साझेदारी से संबंधित है। इस खबर की अहमियत को समझने के लिए साल 2016 में UPSC की प्रारंभिक परीक्षा में पूछे गए सवाल पर आइए करते हैं गौर। प्रश्न था, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। धारणीय विकास लक्ष्य यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स पहली बार 1972 में एक वैश्विक विचार मंडल थिंक टैंक जिसे क्लब ऑफ रोम कहा जाता था ने प्रस्तावित किया था। धारणीय विकास लक्ष्य 2030 तक प्राप्त किए जाने हैं। उपयुक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है या हैं? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक ना ही दो। इसका सही जवाब है विकल्प बी यानी केवल दो। विश्व बैंक के अध्यक्ष डेविड मालपास ने घोषणा की है कि वे अपने पांच साल के कार्यकाल से पहले ही इस्तीफा देंगे। उन्हें साल 2019 में इस पद पर नियुक्त किया गया था। इसकी वजह जलवायु कार्यकर्ताओं की नाराजगी है। दरअसल उनका मानना है कि जलवायु आपदा से निपटने के लिए डेविड मालपास की अप्रोच सही नहीं है। इसके बाद यूएसए की ट्रेजरी सेक्रेटरी जेनेट येलेन ने इस पद पर नॉमिनेशन की बात कही है। लंबे समय से एक परंपरा के मुताबिक विश्व बैंक के अध्यक्ष का चुनाव यूएसए की सरकार तो आईएमएफ के अध्यक्ष को यूरोपीय देश चुनते हैं। गौरतलब है कि साल 1944 में 44 देशों के प्रतिनिधियों ने।
ब्रेडन वुड्स न्यू हैम्पशायर में एक सम्मेलन किया था। इसका मकसद विश्व युद्ध से तबाह हुई अर्थव्यवस्था को अंतर्राष्ट्रीय सहयोग से फिर से विकसित करना था। इस सम्मेलन ने दो संगठनों को जन्म दिया था, आईएमएफ और विश्व बैंक। विश्व बैंक के लिए ड्राफ्टिंग जॉन मेनार्ड कीन्स ने की थी। विश्व बैंक को गठित करने का मकसद था विश्व युद्ध से बर्बाद हुई अर्थव्यवस्थाओं की रीबिल्डिंग और विकासशील देशों का आर्थिक विकास करना। विश्व बैंक गरीबी मिटाने के लिए सतत प्रयासों पर काम करती है। इसका मुख्यालय वॉशिंगटन डीसी में है। विश्व बैंक समूह में कुल पाँच संस्थाएँ International Bank for Reconstruction and Development, International Development Association, International Finance Corporation, Multilateral Guarantee Agency और International Centre for the Settlement of Investment Disputes शामिल हैं। आईबीआरडी और आईडीए को सम्मिलित रूप से विश्व बैंक कहते हैं। महाराष्ट्र का लोकनृत्य लावणी इन दिनों विवादों में है। दरअसल लोगों में लावणी नृत्य की संस्कृति में डीजे और अन्य पहलुओं को शामिल करने से नाराजगी है। लोगों के मुताबिक ये नृत्य की परंपरा और गरिमा को नकारात्मक तौर पर प्रभावित करता है। लावणी लावण्य यानी सौंदर्य शब्द से बना है। ये एक परंपरागत लोक नृत्य है। इसमें महिलाएँ नौ गज लंबी चमकीली साड़ी पहनकर नृत्य करती हैं। इसमें लाइव ऑडियंस की मौजूदगी में ढोलक की ताल पर नृत्य किया जाता है। इसका इतिहास कई शताब्दियों पुराना है। हालाँकि ये पॉपुलर 18वीं शताब्दी में पेशवा के काल में हुआ था। इनमें कई सब जेनर्स होते हैं, जिनमें से एक श्रृंगारिक है। सोशल मीडिया के बढ़ते दबाव से नृत्य काफी प्रसिद्ध हुआ है। आपको बता दें कि संगीत नाटक अकादमी ने कुल आठ नृत्यों को शास्त्रीय नृत्य की मान्यता दी है। इनमें भरतनाट्यम, कुचिपुड़ी, कथकली, मोहिनीअट्टम, ओडिसी, मणिपुरी, कथक और सत्रिय शामिल हैं। वहीं संस्कृति मंत्रालय भारत सरकार ने छाऊ सहित कुल नौ नृत्यों को शास्त्रीय नृत्य की मान्यता दी है। भरतनाट्यम तमिलनाडु, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश, कथकली और मोहिनीअट्टम केरल से संबंधित हैं। कथक उत्तर प्रदेश तो सत्रिय असम से ताल्लुक रखता है। चलिए अब नजर डालते हैं आज के बुलेटिन पर आधारित प्रश्नों पर। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। वर्ल्ड सस्टेनेबल डेवलपमेंट समिट का आयोजन यूनाइटेड नेशंस के द्वारा किया जाता है। टीईआरआई यानी टेरी पर्यावरण मंत्रालय के तहत एक संस्था है। उपयुक्त में से सही कथन या कथनों का चुनाव कीजिए। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक ना ही दो। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। लावणी महाराष्ट्र का लोक नृत्य है। कुचिपुड़ी नृत्य का संबंध केरल से है। उपयुक्त में से सही कथन या कथनों का चुनाव कीजिए। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक ना ही दो।
आइए अब नजर डालते हैं पिछले बुलेटिन पर आधारित प्रश्नों पर और जानते हैं उनके सही उत्तर। प्रश्न था, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का गठन 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे में हुआ था। इसका गठन पेरिस सिद्धांतों के अनुरूप हुआ था। उपयुक्त में से सही कथन या कथनों का चुनाव कीजिए। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक ना ही दो। इसका सही जवाब है विकल्प सी, यानी दोनों कथन सही हैं। अगला प्रश्न था, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। जल जन अभियान की शुरुआत राजस्थान से की गई है। दुनिया में सबसे ज्यादा चीतों की संख्या दक्षिण अफ्रीका में पाई जाती है। उपयुक्त में से गलत कथन का चुनाव कीजिए। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना ही एक ना ही दो। इसका सही जवाब है विकल्प बी। गलत कथन पूछा गया है, दूसरा कथन गलत है। दुनिया में सबसे ज्यादा चीतों की संख्या नामीबिया में पाई जाती है।